आपने Hashing के बारे में सुन रखा होगा। आज ऐसे ही एक और मेथड के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ, जो है password salt, या फिर हम उसको सिर्फ password salting कह देते हैं। सो हाय एवरीवन, आप देख रहे हैं AR Network. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं password salting क्या होती है और कैसे आप password salting कर सकते हैं। Password salting एक टेक्निक होती है जिसमें हम किसी भी डेटा को रैंडम सीक्वेंस में ऑर्डर करते हैं और उसके बाद उसको हम हैश करते हैं। ये जो डेटा है या जो password है उसकी जो लेंथ होती है वो अप्रॉक्सीमेटली 32 कैरेक्टर्स होती है। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पर आपने हेलो password रखा, तो हेलो का जब आप हैश करोगे तो वो Hashing में भी बहुत ज़्यादा ईजी होगा और ब्रूट फोर्स अटैक से बहुत ही ईजिली गैस हो जाएगा वो। लेकिन अगर हेलो के अंदर ही आप कोई स्पेशल कैरेक्टर्स, स्पेशल नंबर्स अगर ऐड कर देते हैं और उसके बाद उसको हैश करते हैं तो वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाएगा ब्रूट फोर्स अटैक से या फिर कोई और से अटैक से उस password को हैक करना। तो इसी को ही salting कहते हैं। Password के अंदर कुछ नमक मिला दिया, नमक का मतलब नमक मिर्च मिलाकर स्टोरी को बहुत ही अच्छा कर दिया, password को बहुत अच्छा कर दिया, कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स मिला दिए और कुछ भी बहुत अजीब अलग अलग सी चीज़ें उसके अंदर मिलाकर और password को हमने सेट कर दिया। फिर जब उसका हैश कोई करेगा तो वो रैंडम ऑर्डर में बहुत ही अजीब अजीब सी चीज़ें वहाँ पर Hashing फॉर्म में आ जाएंगी और ब्रूट फोर्स अटैक से या और कोई अटैक से आपका password हैक नहीं हो पाएगा। अब बात कर लेते हैं कि password salt होता है तो वो स्टोर कैसे होता है। तो देखिए, password जब आप salt कर देते हो पासवर्ड्स को, तो किसी भी कंपनी के वो डेटाबेस के अंदर आपके यूज़र नेम के साथ स्टोर होगा सॉल्टेड password, ठीक है। जैसे क्या होता है, मान लीजिए आपने कोई भी password रखा जिसका नाम, जिसका password भी password है, ठीक है, उसमें आपने कुछ salt ऐड कर दिया जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। उसके बाद क्या होगा, password जो आपने रखा है और जो salt ऐड किया है उसके अंदर, उन दोनों को वो मिक्स कर देगा, ठीक है। जब उन दोनों को वो मिक्स कर देगा उसके बाद Hashing में जाएगा वो, और जैसे ही वो Hashing में जाएगा तो रैंडम ऑर्डर के सीक्वेंस आ जाएंगे, कोई नंबर आएगा, कोई डिजिट आएगा, उसके बीच में अल्फ़ाबेट आ जाएगा, उसके बीच में स्पेशल कैरेक्टर्स आ जाएंगे। तो ये जो होता है ये सॉल्टेड password होता है अलॉन्ग विद हैश फंक्शन, ठीक है। तो इस तरीके का जो password होता है वो ब्रूट फोर्स अटैक्स के ज़रिए ईजिली हैक नहीं किया जा सकता। मैं ये नहीं कहूँगा कि इम्पॉसिबल है, बट ईजिली हैक नहीं किया जा सकता है। इस तरीके के पासवर्ड को बहुत टाइम लगता है। तो इस तरीके से सॉल्टेड पासवर्ड जो है किसी भी कंपनी के डेटाबेस के अंदर स्टोर होता है आपके यूज़र नेम के साथ, और जब आप उसको हैश कर देते हैं तो रैंडम सीक्वेंस ऑफ ऑर्डर्स, जिसमें डिजिट होती हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स होती हैं, अल्फ़ाबेट्स होती हैं, वो सब रैंडम ऑर्डर में एक जगह पर जाके स्टोर होते हैं और उनको हैक करना एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बात कर लेते हैं रॉन्ग वे हैश करने के, जिसमें सबसे पहला वे आता है salt रीयूज़। Salt रीयूज़ क्या होता है? देखिए, ये बहुत कॉमन मिस्टेक है जो लोग करते हैं कि एक ही पासवर्ड कई अकाउंट पर एक ही पासवर्ड रख देते हैं, या फिर कोई भी दो लोग हैं उनका पासवर्ड बिल्कुल सेम है। तो देखिए, जब पासवर्ड सेम होगा तो उसका हैश सेम होगा, और जब हैश सेम होगा तो कोई भी जो अटैकर होगा जो आपके ऊपर अटैक कर रहा है वो रिवर्स लुकअप टेबल से डिक्शनरी अटैक को रन करेगा और वहाँ से आपका हैश फंक्शन को हैक कर लेगा, डिक्रिप्ट कर लेगा। ठीक है, अब ये रिवर्स लुकअप टेबल और डिक्शनरी अटैक क्या है, इसके लिए एक सेपरेट वीडियो आएगी, बहुत ब्रॉड टॉपिक है तो इस वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा। तो बहुत ही ईजिली डिक्रिप्ट हो जाएगा अगर दोनों का पासवर्ड सेम है। देखिए, आप ये चीज़ मत सोचिए कि पासवर्ड सेम है तो सॉल्टिंग सेम नहीं होगी, सॉल्टिंग भी सेम होगी। अगर आपने उसके अंदर मान लीजिए कोई स्पेशल कैरेक्टर्स, कोई भी अल्फ़ाबेट्स, डिजिट्स ऐड करे ही नहीं है तो सॉल्टिंग भी सेम होगी, और सॉल्टिंग सेम होगी तो हैश फंक्शन भी सेम होगा, और जब हैश सेम होगा तो हैकर के लिए आपका पासवर्ड को डिक्रिप्ट करना कोई बड़ी बात नहीं रह जाएगी। तो इसीलिए इन चीज़ों से बचने के लिए कभी भी salt का रीयूज़ ना करें, मतलब पासवर्ड का रीयूज़ ना करें। किसी भी दो अकाउंट, तीन अकाउंट पर सेम पासवर्ड ना डालें। सेम पासवर्ड डालोगे Hashing सेम होगी और आप हैक हो जाओगे। या दो लोगों का सेम पासवर्ड नहीं होना चाहिए। अगर आप दो लोग सेम पासवर्ड रख रहे हो तो उसकी सॉल्टिंग अलग कर दो। सॉल्टिंग का मतलब है जो स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं उसको अलग कर दो, ताकि वो लुकअप टेबल से, रेनबो टेबल से, डिक्शनरी अटैक से हैकर के लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाए उस चीज़ को हैक करना। Second wrong way to hash में बात कर लेते हैं, आता है शॉर्ट salt. शॉर्ट salt में क्या होता है, देखिए, जैसे आपने मान लीजिए पासवर्ड बहुत ही छोटा रखा है तो अटैकर के लिए लुकअप टेबल से या फिर डिक्शनरी अटैक से बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा पासवर्ड को हैक करना या अटैक करना। ठीक है, जैसे मान लीजिए अगर आपने salt करा है थ्री एस का ही कैरेक्टर तक, तो eight lakh fifty seven thousand three hundred seventy five possible outcomes बनेंगे पासवर्ड को हैक करने से, जो कि आपको बहुत ज़्यादा लग रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन एक्चुअली में वो बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। ब्रूट फोर्स अटैक से या फिर किसी और मेथड से उसको हैक करना बहुत ही ईजी हो जाएगा। ये नंबर कोई ज़्यादा आपको लग रहे हैं बड़े हैं, लेकिन ये नंबर बड़े नहीं हैं।
क्योंकि 837 जीबी तक की फ़ाइल को हैक करा जा सकता है। 837 जीबी आप देख सकते हैं कितना लॉट अमाउंट नहीं है ये, लेकिन 1000 जीबी तक की भी पासवर्ड्स को हैक किया जा सकता है। तो 1000 जीबी के कंपैरिजन में 837 जीबी तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर आपको पासवर्ड को या salt को इम्पॉसिबल बनाना है कि वो हैकर उसको हैक ना कर सके, तो लुकअप टेबल्स में एवरी पॉसिबल salt को बड़ा रखो। मतलब कोई भी पासवर्ड है उसको आपकी उसकी जो लेंथ है उसको इंक्रीज़ कर दो। एक गुड थंब रूल है, गुड थंब रूल कहता है कि जो आउटपुट होता है हमारा हैश का, जैसे एक Hashing फंक्शन में एक फंक्शन होता है जो होता है S H A two fifty six. Two fifty six का मतलब है टू फिफ्टी सिक्स बिट्स होती हैं इसके अंदर। अगर बाइट में कन्वर्ट करा जाए तो थर्टी टू बाइट्स होती हैं। तो thirty two bytes long password होना चाहिए या thirty two byte long salt होनी चाहिए अगर आपका पासवर्ड आपको अच्छा रखना है और एक अटैकर के लिए थोड़ी सी मुश्किलें पैदा करनी है आपके पासवर्ड को डिक्रिप्ट करने के लिए। तो थर्टी टू बिट एक बहुत ही अच्छा नंबर है आपके अकाउंट को या आपके पासवर्ड को सिक्योर करने के लिए। चलिए अब कुछ बात कर लेते हैं राइट वेज की। पहला आता है लॉन्ग हैश यूज़ करें। सेकंड आता है salt को रीयूज़ ना करें, मतलब जो आप salt एक बार यूज़ कर चुके हैं उसको बार बार एक ही जगह पर यूज़ ना करें। थर्ड है कि हैश को या फिर salt को या फिर पासवर्ड को रेगुलरली चेंज करते रहें, ऐसा नहीं है सालों सालों से एक ही चीज़ चल रही है, रेगुलर उसको चेंज करता रहें, अपडेट करते रहें। फोर्थ आता है यूज़ की स्ट्रेचिंग। की स्ट्रेचिंग का मतलब होता है ये जो आइडिया होता है ये हैश फंक्शन को बहुत ही ज़्यादा स्लो कर देता है, ताकि जो फास्ट जीपीयू हो या फिर कस्टम सॉफ्टवेयर्स हों, कस्टम हार्डवेयर्स हों, वो भी पासवर्ड को डिक्रिप्ट करें, लेकिन बहुत स्लो डिक्रिप्ट करें। Brute force attack, dictionary attack, ये सब बहुत ही स्लो स्लो आपके पासवर्ड को डिक्रिप्ट कर पाएँ, ताकि आपका जो हैश है वो एकदम से डिक्रिप्ट ना हो और आपका अकाउंट जो है वो सिक्योर रहे। क्योंकि बहुत अगर स्लो कोई भी चीज़ चलेगा तो बहुत टाइम लगेगा किसी चीज़ को हैक करना, और हो सकता है जब तक आपको पता चल जाए और अपना हैश या अपना salt चेंज कर सकें और आपका अकाउंट सिक्योर हो जाए।